लोग कहते हैं मसलके आला हदरत, हम मसलके आला हदरत के चाहने वाले हैं, हम मसलके आला हदरत के मानने वाले हैं, और थडले पडले से वहाँ वीडियो भी होता है, वहाँ के सीडिया बनाई जाती है, उसमें देखा जाता है, कि हदरत गारी से उतरते हैं, तब भी वीडियो ब चाहे वो सुफेद पगड़ी वाला हो, ये सुन लो, ये मसलब के आला हदरत का नारा लगाना आसान है, लेकिन उस पर अमल करना बहुत मुश्किल है, अपनी शोहरत से धूर उबास आ जाओ, अगर तुम चाहते हो कि कौम में इसलाम की हकानियत को वाज़ किया जाए, कहते है कि देखो, जरूरत है इस चीज़ की, इस चीज़ की जरूरत है, कि इसलाम की बाते बताई जाए, इसलिए ये वीडियो होता है, और तीवी पर सब दिखाया जाता है, मैं कहना चाहता हूँ, कि इस इसलाम को तुम्हें बताना तुम्हारा काम है, तुम्हें ससबात बताना, मसला बताना भकानियत बताना ये तुम्हारा काम है ये तुम्हारे बसकी बात नहीं है कि मसला भी बताओ और जिस शख्स को बताओ उसके दिल में ठोस भी दो ये तुम्हारे अंदर इस्तिकात नहीं है तुम्हारा काम है मसला बताना तुम्हारा काम है इस्लाम संजाना उसके दिल में उतारना अल्लाह के जिम्में करण पर बहुत वाविला हो रहा है आजकर इस तहरेकों के लेकर के इसके ये लोग अच्छी बात बताते है फिर भी इनकी मुखारिफत की जाती है ये लोग अच्छी बात बताते है मैं कहना चाहता हूँ अगर एक नाली से मुसल्बसल आप लोग गेख रहे हो एक नाली से गंदा पानी बहाँ चला जा रहा है और एक दिन अचानक उसी नाली से फिल्टर पानी आए कोई बंदे खुदा बताए उसको पिएगा अच्छा साफ सुद्रा पानी आएगा कोई पीने के लिए तैयार होगा नहीं होगा वो कहेंगा किए हम पी सकते हैं यहाँ से हफ़ द साल से लेक रहे हैं कि दंदा पानी बेहता है रो सकता है इसके जराईन इस साफ पानी में भी आए और हमारे अंदर बिमारी पैदा हो जाए तो लोग कहते हैं कि टीवी के जरीए हम इस्लाम के अकानियत बनन करना चाहते है तो जो टीवी पता साल से हमें नाच काला दे रही है वो इस्लाम को कैसे बता सकते हैं टीवी के अंदर क्या दिखाया जाता यही तो होता है अरे जिस टीवी से हमारे बच्चे हमारी नसले इमान की कमजोरी कर लिए आज उस टीवी से तुम तबलीग करना चाहते हो उस दोर में कितनी जरूरत थी क्यों उस वक्त टीवी पैदा नहीं हुई जब बहुत कम मुसल्मान थे उस दोर में ऐसा कुणाना क्यों पैदा नहीं हुआ हो जाता इसलाम बहुत चल्दी से बढ़ जाता और आज तुमें 1400 साल के बाद इसली फिकर हो गई जब वक्ता में इसलाम ने एक छोपड़े में चनम लिया था तो इसलाम होगा से बलंद हुआ है पाकिस्तान पहुच रहा है अफगानिस्तान पहुच रहा है अमरीका पहुच रहा है आस्ट्रिया पहुच रहा है इंग्लेंड पहुच रहा है कोई तीवी थी है अगर तीवी हो तो मुझे बताओ जब इसलाम 1400 साल में लोग ये पूछना चाहते हैं कि अच्छी तो बात बता रहे हैं और आज हम इनकी मुखारिफ़त करते हैं विटा अच्छी बात बतानी होती तो 14 से साल से कौन सी घलत बात बताई जा रहे हैं तुम दो चल लोग टीवी पर आकर इसलाम फैला दोके उसके हक्कानियत बता दोके ये हमारे समझ की बाहर की बात है ये घलत है तुम्हें बताना है तो क्यों नहीं रिकारिंग के ज़र ये बताया जाता है ये कोई ऐसी बात नहीं है कि टीवी के बिना इसलाम नहीं फैलेगा हम अपनी सची बात नहीं बता पाएंगे टीवी का जनम कबसे हुआ और इसलाम कबसे भेड़ा है बताओ कहीं कोई बता दे क्या उस वक्त इसलाम मक्का ने उसरा और मक्का से हिंदुस्तान आया तो कोई टीवी थी अफ्रीका गया कोई टीवी थी इंगन गया कोई टीवी थी नहीं थी तो हमें समझ में आता है अधर तुम्हें इसलाम की तब जे माशाना रहेगा माशाला हम अपना काम करें से काम करू आउल्ला सुवराणी दिने वाला है ये तमवारें बताने से इस इसमें मजबूती नहीं आती है अल्मT वहीडने से इतनी मौपत फर्मादा है पुर cohd इस इसो इसहाथ ना ही इसना इसलिए बहुत शच्छों पंज में हो रहा है हम लोग कि अच्छी ही तो बात बता रहे हैं लेकिन सुनो दौर जब ऐसा आए कि फित्रा परवरी हो रही हो हमें समझ में आए तो हमें देखना चाहिए कि अलाह तबारक में ताला ने इस दौर में किस फकीह को सबस ऐस सब्सक्राइन की जरूरत नहीं है मेरे ताज श्रीया को सुनो उन्होंने जो परभाया वो सही है वरना मसलिकिए अल्ण कि मारत हर जगे लगता है केमिरा भी लगा हुआ होता है और मसलिकी बात भी क्रते मसल्म किया है इसको जबन रहे तो ताज श्रीया की जिनद़की 보고 भार तीसे करेंगा की जिंदगे को देखो टीARI वाला भी मसलकिया अला भद्रettes के रहा हे फोटोग्राफी वाला भी मसलक अला हद्रे भष्रे वाबस्था करना है तो हमें ताज-श्यिया की जिंदगे को देखना होगा बोसूर इताज diyczétais a manager ये मसल़ के आला हदरत की जमाद तबलीग नहीं है तो अब हमें क्या जरूरत है कि चूचूमे में करने की इस बात को बढ़ाने की क्या जरूरत है जब शेयख कामिल ने कह दिया ऐसा शेयख कि जिसकी जमान से जमाद निकल जाती है अम्बै के सर्जमीन पर हुजूर इताजु शरिया की बारगाह में एक शक्स अपनी चंद महेनी की बच्ची लेकर हाजी हुआ हुजूर इसका आपरेशन दुआ फर्मा किस चीज़ का आपरेशन है कहे के हुजूर इसके दिल में हौल बता रहे हैं सुराख है तो इसका आपरेशन कराना है डाक्टर ने बताया हदरत ने फर्माया कुछ नहीं है इसको कुछ नहीं है एक दुआ पड़े उस पर दग किये कई साल हो कि अबच्ची को भी आपरेशन की जरूरत नहीं पड़े यह लाह की बारगाह में मकबूल बंदे हैं यह फुकहा एजाम है यह हमें सहीराग लिकाते हैं यह हमें वस्ता क्याला हदरत की पहचान देते हैं जब इनोहों ने जो कह दिया जा आद पुन दुनिया उनकी तरफ माईल हो रही है मिस्रिके बड़े बड़े प्रफिसरार यह हमें के बड़े प्रफिसरार जब हुदूर ताजिस शरिया की तरफ माईल होते हैं वो चाहे कोई भी हो लेकि वो कहता है कि आज कोई इस दुनिया में शेख कादिल नजर आता है तो वहाला हदरत का शेखाना नजर आता है कोई इसे कड़े नजर आता अब क्या बीच बीच में ये वीडियो वो वीडियो अब एक बात और फैला रहे हैं ये सब किसका कारणामा है गुजिष्टा साल यहां से जिसको अच्छी बात बताए गई थी क्या ओ ताजिस शरिया की बारगा में सुलह कर लो अज उनके चेले चपाटे ये बात को फैला रहे हैं कि देखो ताजिस शरिया ने दोनों तहरीगों के लिए दुआ की क्या कहना चाहते हैं और अभी तो जल्दी ही बात हुई कि ताजिस शरिया ने और महदिस कबीर ने दोनों तहरीक से सुलह कर ली है अब जगड़ा कुंसा हुआ है सुलह की बात कर रहे हो फितना तो तुम ख़़ा करते हो मेरे ताज शेरिया ने ना महद्दी से कभी ने कोई सुलह की है मसलख कि आला हदरत पर चलना है तो हकानियत को देखना होगा जिसको मेरे आखा ने हराम करार दिया है वो सब के लिए हराम है ताज शेरिया ने ना ही कोई सुलह की है ना हुजूर मुहद्दी से कभी ने कोई सुलह की है जो कलीप आज सुनाई जा रही है वो दस साल पुरानी कलीप है ये बीच में कुछ भंगी वंगी है, ये उन लोगों का कारणावा है, और उनके चेले चपाटे उसके नीचे पोष्ट भी लिखते हैं और उसको बढ़ाते हैं, हमने पहले कहा था, सारवन नहीं गुजरा, जनीर हो गए, हमने कहा, कि तुम लोग नादानी ना करो, आओ रहेगा और ना सुन्यत का नुकसार होगा, ये सुन्यत का नुकसार करते करते, अब यहां तक पहुँच गए, जिसके नाम पर रोटिया सेंख सेकर, अपने बेरे बनाए, गारियों में गुम रहे थे, आज उसी की कुस्ताखी खुले आप करने लगें, यो काजी नहीं हो स बगते हैं, अब सब समझ में आ रहा है, इसलिए अजिदाने मिल्लत इस्लामिया, मसलग के आला हजरत समझना है, तो हमें ताजिश शरिया की जिंदगी को समझना होगा, खुजूर मुहदिस कबीर की जिंदगी को, जादा आपस में कोई जगरा करने की कोई जरूरत नहीं, बस मालूं कर लो, कि इस तालुक से, हुजूर मुहदिस कबीर क्या फर्मा रहे हैं, ताजिश शरिया क्या फर्मा रहे हैं, बरोडा की सर्जमीन पर एक बहुत पड़े वली के शहजारे हुजुर मुहाईने मिल्लत है, उनके हजारों लाकों मुरीदीं हैं, उनको पूचा गया हुजुर्ट पलाँ के बारे में आप क्या रहा हैं गले क्यों गोले हुझाइस अवाम में एसे से बात हो रहीं आप क्या क्या फरमाते हैं उन भुजूद ने परमाया अरे इधर इधर क्यों बतग रहे हो सुनो पता करो हमावां मरकस बहीं लिए क्या कह रहा है वो जो कहता है मौईंग भी उनी के साथ है अगर वो हां कहे तो हम हां कहते हैं वो ना कहे तो हम अर्किस नहीं मानते हैं क्यों बटक रहा हो स्येज़ाद आल-ए-रसूल ताज-शरिया के हुप का इंदेर करे चान रहे है कि ये शैज़ादा ये वास एज़ादाब की आता है ये आल-ए-रसूल की आता है ये साहिब-लबर्कान की आता है कि उनका शहजादा उनकी नक्षे कड़म पर चल रहा है और ये सबर हमें आला हदरत ने उस दोर में दे दिया है तेरे खुलामों का नक्षे कड़म है राहि खुदा वो क्या बाद सकेजिए सुराद में देजिए